1979 में असम में ब्रह्म पुत्र में जबर्दस्त बाड आई जोराट का जो इलाका है न वहाँ पर एक लड़का था जादो पयांग 16 साल का लड़का उसमें उसने देखा कि बाड में अज़ारो अज़ारो साप मरे पड़े वह ताजूब हो गया कि यह क्या हो रहा है दुनिया भरके जीव जन्तु सब मरे पड़े हैं उससे रहा नहीं गया उसने पूछा तो बोला कि बही अपने याज बंजर जमीन है यहां पे अपने लोगों कोई पेड़ पोदे नहीं लगा है और बाड आती है तो पूरा का पूरा पहा के लिजाती है और हमने सब पेड़ काट डाले उस 16 साल के लड़के के मन में आया कि मुझे पेड़ लगाना है वह आलत ही वह दिन्थार आज का दिन ने उस लड़के ने क्या किया कि गया पहले पर उस लड़के ने वो ट्राइबल जाती का था तो उसको आइडिया लगा कि भी सापों के लिए बास बहुत जरूरी है तो पहली बार उसने 20 मास के पेड़ लगाए और 50 और वहां पौधे लगवाए धीरे-धीरे वो 1979 में स्टार्ट किया ये करता ही रहा एक आप अंदाद साल 30 साल तक 2009 तक किसी को मालूम नि हिंदुस्तान में एक आदमी क्या कर रहा है वो आदमी 30 साल तक पेड़ी पेड़ लगा था रहा सुबह से शाम तक उसकी रोजी रोटी उसके गाये वगएर थी उसके मिल्क से चल जाती थी पर 30 साल तक और कितना उतने आप दुनिया का स 305 हेक्टर का है 3060 हेक्टर का अकेले ने बना दिया और उस व्यक्ति को बात दुनिया में चिपी रह जाती 2009 में जितु कलिता करके एक लड़का वो फोटोग्राफर था वो उदर से आया उसने देखा यार एक साइड में कहां से यह जंगल आ गया वो अंदर गया तब उसने देखा कि एक आदमी यह काम कर रहा है तो उसने वहां लोकल न्यूस प्रपर्स में बगरा जब यह स्टोरी बार आई तो 2012 में ज्वालनार नहरु यूनिवर्सिटी में उनको बुलाया गया और वहां फिर फिर इनको फॉरेस्ट मैन आफ इंडिया का एवाड दिया गया फि उनकी स्टोरी को अमेरिका की एकोलोजिकल हर स्कूलों में पढ़ाया जाता है और आज अपने परियावरिन की बात कर रहे हैं अपने खुद को मालूम नहीं के दुनिया का सबसे बड़ा फॉरेस्ट मैन इंडिया में हैं और वह विक्ति अकेला 1360 हेक्टेर में लखों लख को पेड लगा चुका है और वहां आज की डेट में हीरन वहां पर टाइगर बेंगाल टाइगर सौप अलेफेंट आते हैं जो हर साल वहां छे मेने के लिए रहने आते हैं और बच्चे वहां पैदा होते हैं उसके बाद सिंगल हेर वाला रेनोज और हज़रोतर के साब और पंची तो दुनिया के हिंदुस्तान के 80% पंची वहां पर आते हैं तो अगर एक आदमी अगर चाहे तो क्या कर सकता है यह अपने को देखने को मिलता है इसलिए अकेले का भी होंसला कभी नी तोड़ना चाहिए और अच्छा काम है न वो करते रहना चाहिए दुनिया के ल सब्सक्राइट में साड़े साथ से क्रोड लोग में ऐसा एक भी आदमी नहीं है जो जाने में इनकी कोई मुकाबला कर सके सिंगल आदमी ने लखो पेड लगवा दिये हैट्स आप तुई